नमस्कार, आपका स्वागत है। दोस्तों, इस संसार में शायद ही ऐसा कोई व्यक्ति होगा जो झूठ नहीं बोलता हो। मनुष्य किसी न किसी कारण से झूठ अवश्य ही बोलता है, लेकिन अकारण ही झूठ बोलने वालों को मूर्ख कहा गया है। जो दूसरों से झूठी प्रशंसा पाने के लिए झूठ बोलते हैं, वह व्यक्ति हमेशा अपमानित होता है। कुछ लोग अपनी परिस्थिति को लेकर झूठ बोलते हैं, गरीब होकर भी धनवान होने का झूठा दिखावा करते हैं। झूठ बोलकर मान सम्मान पाने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। मनुष्य को अपनी परिस्थिति को जानकर उसी के अनुसार आचरण करना चाहिए। शुक्राचार्य ने झूठ बोलने के संदर्भ में बहुत ही महत्वपूर्ण बातें कही है, जो प्रत्येक मनुष्य को अवश्य जान लेनी चाहिए। शुक्राचार्य कहते हैं कि मनुष्य को तीन जगहों पर अवश्य ही झूठ बोलना चाहिए, अन्यथा उसे भयंकर दुखों का सामना करना पड़ता है। इन तीन जगहों के अलावा अन्य स्थान पर झूठ नहीं बोलना चाहिए। झूठे मान सम्मान को पाने के लिए तो कतई झूठ नहीं बोलना चाहिए, नहीं तो आगे चलकर अपमान का सामना करना पड़ सकता है। व्यक्ति को खुद की योग्यता को लेकर भी झूठ नहीं बोलना चाहिए। ऐसा करने पर आगे चलकर अयोग्य सिद्ध होने के बाद मनुष्य अपमानित हो सकता है। इसीलिए आपको झूठ बोलने से पूर्व शुक्राचार्य की इस महत्वपूर्ण नीति को अवश्य ही जान लेना चाहिए। दोस्तों, शुक्राचार्य भले ही दानवों के गुरु थे, परंतु उनकी नीतियां संसार की सर्वश्रेष्ठ नीतियों में से एक मानी जाती है। इन नीतियों में एक राजा से लेकर सेवक तक सभी के लिए नीतियों की रचना की गई है। अगर आप शुक्राचार्य की नीतियां ध्यान से पढ़ते हैं तो आप जीवन में कभी धोखा नहीं खाएंगे और सदैव सफलता ही प्राप्त करेंगे, क्योंकि इन नीतियों में मनुष्य को सभी प्रकार की मुश्किलों का सामना करने के तरीके बताए गए हैं। आज हम आपको शुक्राचार्य द्वारा बताई गई बहुत महत्वपूर्ण बातें बताएंगे कि आपको झूठ कब बोलना चाहिए और कब नहीं। इस बारे में जानकर आपके अंदर कोई बड़ा बदलाव जरूर हो सकता है। शुक्राचार्य अपने श्लोक में कहते हैं, सुविद्या मंत्र भेषज स्त्री रत्नम दुष्कूलादपि गृहनियात सुप्रयत्नेन मान मुत्सृज साधकः परद्रव्यं क्षुद्रमपि न दत्तं स हरेदनु न उच्चर्ये दघम कस्य स्त्रियं नैव च दूष्येत। सबसे पहली बात है, कार्य करते समय ध्यान रखें ये बात। शुक्राचार्य के अनुसार मनुष्य को अपना कार्य करते समय अपने गर्व एवं गौरव का त्याग करना चाहिए। उसका जो भी कार्य हो उसमें शर्म नहीं करनी चाहिए। आपका जो भी कार्य हो उसे करते समय मान अपमान की चिंता नहीं करनी चाहिए। कार्य छोटा हो या बड़ा, उसे पूरी जिम्मेदारी के साथ करना चाहिए। अपने कार्य को लेकर कभी किसी से झूठ नहीं कहना चाहिए। आप जो भी कार्य करते हैं उसे अभिमान के साथ करें। अगर आप अपने कार्य के बारे में दूसरों को झूठ कहेंगे तो बाद में आपको अपमानित होना पड़ सकता है।
दूसरी बात है, विद्या ग्रहण करते समय ध्यान रहे। शुक्राचार्य के अनुसार मनुष्य को चाहिए कि उसे जहां से भी विद्या मिले, संकोच किए बिना उसे ग्रहण कर लेना चाहिए। चाहे सामने वाला आपसे कम उम्र का हो अथवा गरीब हो, उससे ज्ञान लेने में शर्म ना करे। खुद को बड़ा ज्ञानी बताकर दूसरों से झूठी प्रशंसा नहीं पानी चाहिए। यदि आपके पास किसी विषय में ज्ञान नहीं है तो इस बारे में कभी झूठ नहीं बोलना चाहिए। सत्य कहकर और भी अधिक ज्ञान प्राप्त करना चाहिए। सच्चा ज्ञानी वही होता है जो विनम्र होकर दूसरों से ज्ञान लेता है। वह ज्ञान न हो तो कभी झूठी बातें नहीं कहता है। तीसरी बात है, विवाह करते समय ध्यान रहे। शुक्राचार्य के अनुसार झूठ बोलकर कभी किसी से विवाह नहीं करना चाहिए। कई लोग अपनी बीमारी के बारे में छुपाकर दूसरों के साथ धोखा करते हैं। गरीब होकर भी धनवान होने का झूठ बोलकर विवाह करते हैं। नौकरी न होने पर भी झूठ कहकर विवाह करते हैं। आदि कई प्रकार के झूठ बोलकर लोग विवाह करते हैं, जिससे उन्हें बाद में बहुत पछताना पड़ता है। आप जैसे भी हो, गरीब हो अथवा अमीर हो, हमेशा सच कहकर ही विवाह करना चाहिए। किसी के साथ धोखा करना अनुचित होता है। चौथी बात, दूसरों के विषय में jhuth bolna. शुक्राचार्य कहते हैं, मनुष्य को अपने शत्रु के विषय में भी कभी झूठ नहीं कहना चाहिए। कुछ लोग दूसरों से द्वेष करते हैं और उनके बारे में समाज में झूठी बातें फैलाते हैं। किसी स्त्री द्वारा ठुकराए जाने पर उसके बारे में अश्लील और झूठी बातें समाज में फैलाते हैं। ऐसा करना सर्वथा अनुचित होता है। कभी किसी के विषय में झूठी बातें नहीं करनी चाहिए। बाद में सत्य का पता चलने पर लोग आपको अपमानित कर सकते हैं। पांचवी बात, स्त्री को दूषित ना करे। शुक्राचार्य कहते हैं, कभी किसी स्त्री को झूठ बोलकर दूषित नहीं करना चाहिए। विवाह के झूठे वचन देकर स्त्री का उपभोग नहीं करना चाहिए। किसी स्त्री को धन का लोभ देकर उसके साथ अत्याचार नहीं करना चाहिए। किसी दुखी स्त्री की दुर्बलता का फायदा भी नहीं उठाना चाहिए। ऐसा करना शास्त्रों में सर्वथा अनुचित और पाप माना गया है। छठी बात, झूठी गवाही ना दे। शुक्राचार्य कहते हैं, किसी को जानबूझकर फंसाने के लिए झूठी गवाही नहीं देनी चाहिए। हमेशा सत्य का साथ देना चाहिए, क्योंकि सत्य ही श्रेष्ठ होता है। सत्य के साथ चलने पर ही व्यक्ति को स्वर्ग की प्राप्ति होती है। आइए अब जानते हैं शुक्राचार्य के अनुसार मनुष्य को किन स्थानों पर झूठ बोलना चाहिए। न ब्रूयात अनृतम साक्ष्यम कृतम साक्ष्यम न लोपयेत। प्राणात्य ये नृतम ब्रूयात सुमहत कार्य साधने।
पहली बात, जब कोई बड़ा कार्य सिद्ध करना हो। शुक्राचार्य कहते हैं, जब कोई बड़ा कार्य सिद्ध करना हो जिसमें समाज के कल्याण की भावना हो और ऐसा कार्य झूठ बोले बगैर संपन्न नहीं होता है, तो ऐसे स्थान पर मनुष्य को बिना संकोच किए झूठ बोल देना चाहिए। ऐसे स्थान पर jhuth bolna कोई अपराध नहीं होता है, क्योंकि इसमें सभी के कल्याण की भावना होती है। दूसरी बात, जब मनुष्य के प्राण संकट में हो। शुक्राचार्य के अनुसार प्राणों से बढ़कर कुछ भी नहीं है, इसीलिए अगर मनुष्य के प्राण संकट में हो और वह झूठ बोलकर अपने प्राण बचा सकता है, तो उसे बिना सोचे झूठ बोलकर अपने प्राण बचा लेने चाहिए। तो दोस्तों, इस प्रकार से शुक्राचार्य ने मनुष्य को इन दो जगहों पर झूठ बोलने की सलाह दी है। उम्मीद है आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो को Like ज़रूर करें, Comment में जय शुक्र देव अवश्य लिखे, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आप सभी का धन्यवाद।